एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप MA 1st year में हैं और आपने Shikshashastra ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो में जो है काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। ठीक है, इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है मेरे प्यारे दोस्त क्योंकि हम बात करने वाले हैं Shikshashastra के पेपर नंबर एक के बारे में, जिसका नाम है शिक्षा के दार्शनिक आधार। ठीक है, इसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। ये आज आपकी 11 नंबर की क्लास होने वाली है। अगर आपने इसके पहले की 10 क्लासें प्लस एक सिलेबस का वीडियो नहीं देखा है तो उन सारी चीज़ों को आप जाके चैनल पर देख सकते हैं, उनसे लाभान्वित हो सकते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं आज का प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है। आज से आपका प्रश्न जो है, आज का जो प्रश्न है आपका पूछा गया है, यथार्थवाद तथा शिक्षा को स्पष्ट करते हुए यथार्थवादी शिक्षा के उद्देश्य, छात्र शिक्षक पाठ्यक्रम अनुशासन पर आ, अपना क्या अभिमत है प्रदान करें। ठीक है, करते हैं, मतलब कह रहे हैं कि आप अपना मत बताइए कि कैसा आपका मत है इन सारी चीज़ों के बारे में। ठीक है, या प्रश्न को और थोड़ा घुमा के पूछना चाहे तो पूछ सकता है कि शिक्षा में यथार्थवाद क्या है, आपको बताना है। शिक्षा के विभिन्न पक्षों पर यथार्थवादी विचारकों के क्या विचार हैं, ये आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, चलिए देखते हैं। पहले आपको हेडिंग डालनी होगी यथार्थवाद तथा शिक्षा। ठीक है, यथार्थवाद में शिक्षा के बारे में क्या बताया गया है, तो यथार्थवाद विद्यालय को मनुष्य बनान-, मनुष्य बनाने का स्थान बना, मानता है। मतलब क्या कह रहे हैं कि जो यथार्थवाद विद्यालय है, वो यथार्थवाद जो है वो विद्यालय को क्या बोल-, मानता है कि मनुष्य को बनाने का एक, बनने का क्या होता है, एक स्थान हो-, होता है। ठीक है, बात करें कमेनियस के अनुसार देखें तो उन्होंने जन्म से मानव शिशु कुछ शक्तियां लेकर पैदा होता है। ठीक है, कौन बोलते हैं आपके कमेशियन, कमेनियस महोदय बोलते हैं। वो बोलते हैं कि जो शिशु होता है, जो मानव होता है, जब वो पैदा होता है, शिशु अवस्था में होता है, उस समय उसके जैसे ही पैदा होते उसके साथ कुछ शक्तियां भी उसके साथ आती हैं। ठीक है, परंतु उसका विकास शिक्षा द्वारा ही होता है। कह रहे हैं कि उसका जो विकास होता है वो शिक्षा के द्वारा ही होता है। शिक्षा के अभाव में अंतर्निहित शक्तियाँ अविकसित रह जाती हैं। मतलब कह रहे हैं अगर कोई व्यक्ति शिक्षित नहीं हो पा रहा है तो उसके अंदर जो अंतर्निहित शक्तियां हैं, उसके अंदर जो शक्तियां पाई जा रही हैं वो क्या रह जाएंगी, अविकसित रह जाएंगी, पूर्ण रूप से वो विकास विकसित नहीं हो पाएंगी। उसके अनुसार शिक्षा का अर्थ निर्माण और विद्यालय मनुष्यों को ढालने का सही स्थान है। ठीक है, कमेनियस महोदय क्या मानते हैं कि जो शिक्षा है वो निर्माण है। ठीक है, शिक्षा का अर्थ वो निर्माण से लेते हैं और जो विद्यालय है वो मनुष्य को ढालने की एक स्थान के रूप में उसको स्वीकार करते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं अगले के बारे में। कौन मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे लिखा गया है जॉन, जॉन वाइल्ड के अनुसार देखें तो उन्होंने बताया है मानवीय जीवन नई पीढ़ी द्वारा वंश परंपरा से नहीं मिलता। मतलब कह रहे हैं कि जो नई पीढ़ी आपको देखने को मिल रही है वो पुराने लोगों के साथ बिल्कुल मेलजोल नहीं खा रही हैं, अपितु शिक्षा द्वारा उसे अर्जित करना पड़ता है। कैसा होता है, उसको शिक्षा द्वारा क्या करना पड़ता है, अर्जित करना पड़ता है। अतः समाज का यह कर्तव्य है कि उसके बालकों की शिक्षा को की व्यवस्था हो। ठीक है, मतलब कह रहे हैं कि ये समाज का कर्तव्य बन जाता है कि वहाँ पे जितने भी बालक हैं उन सारे बालक को शिक्षित किया जाए, किसी भी किसी ना किसी प्रकार से शिक्षा प्राप्त करने का मौलिक अधिकार सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। मतलब कह रहे हैं कि जो शिक्षा प्राप्त करने का एक मौलिक अधिकार हो जाता है कि सभी को शिक्षा मिलनी चाहिए, वो क्या हो जाता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, आगे आपके ब्राउडी महोदय लिखते हैं, उनका मत है कि ज्ञान के संबंध में यथार्थवादी धारणा का से मेल खाता है, ठीक है। उनके, उसके अनुसार देखें तो उन्होंने बताया है शिक्षा विज्ञान ज्ञान की वह राशि है जिस पर शिक्षण व्यवसाय का स्वामित्व है, ठीक है। जिस प्रकार आयुर्वे आयुर्विज्ञान, ठीक है, आयुर्विज्ञान पर सबका प्रभुत्व नहीं हो सकता है, उसी प्रकार शिक्षा का विज्ञान पर भी नहीं हो सकता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो है यथार्थवाद में शिक्षा का उद्देश्य क्या बताया गया है, ठीक है, एम ऑफ एजुकेशन के बारे में हम देखते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि यथार्थवाद के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य वस्तुनिष्ठ होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? वस्तुनिष्ठ होने चाहिए, काल्पनिक नहीं होने चाहिए कि आप केवल कल्पना करके रह जाएँ, ऐसे होने चाहिए जो दिखाई पड़े, ठीक है, क्या हो साक्षात हमारे सामने आ पाएँ। आगे लिखा गया है यथार्थवाद के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य बालकों को विद्वान बनाना नहीं, क्योंकि विद्वता प्रायः शाब्दिक या बौद्धिक स्तर तक रहती है। मतलब कह रहे हैं कि यथार्थवाद के अनुसार बालक को जो शिक्षा का उद्देश्य होता है वो बालक को विद्वान बनाना नहीं होता है, क्योंकि विद्वान जो होता है वो क्या होता है, एक शाब्दिक शब्द में आप उसको व्यक्त कर सकते हैं या बौद्धिक स्तर पे देख सकते हैं। शिक्षा के का उद्देश्य वास्तविक जीवन को सुचारू रूप से जीने की कला सिखाना है। मतलब अपना जो जीवन आप जी रहे हैं वो एक अच्छे से जी सके, उसके लिए आपको जो है कला सिखाया जाता है। व्यवहारिक जीवन को सुखपूर्वक जीने के लिए सामाजिक एवं प्राकृतिक परिवेश का पूर्ण तथा समग्र ज्ञान आवश्यक है, जिससे कि व्यक्ति अपने वातावरण के साथ समायोजित हो सके तथा प्रचलित सामाजिक, क्या मेरे प्यारे दोस्त, प्रचलित सामाजिक संगठनों के संगठनों के अनुकूल अपने आप को ढाल सके, ठीक है। बात करते हैं कुछ प्रमुख यथार्थवाद विचारकों के अनुसार शिक्षा शिक्षा के निम्न प्रमुख उद्देश्य हैं। कुछ आपके विचारक हैं, उन्होंने जो है अलग-अलग शिक्षा का उद्देश्य बताया है। पहले आपके आ जाते हैं व्हाइट हेड, व्हाइट हेड महोदय के अनुसार देखें तो उन्होंने बताया है कि शिक्षा का उद्देश्य छात्रों को कोई तकनीकी विज्ञान, सामान्य ज्ञान, राशि या फिर कलात्मक सिखाना है। उसकी शिक्षा के सभी अंग परस्पर एक दूसरे से प्रभावित रहे होने चाहिए। मतलब कह रहे हैं कि उसके जितने भी अंग हैं वो क्या होने चाहिए, शिक्षा के से एक दूसरे से क्या होने चाहिए, प्रभावित होने चाहिए। और उसको कुछ ऐसी शिक्षा देनी चाहिए, कुछ ऐसे तकनीकी बताना चाहिए, कुछ ऐसा विज्ञान बताना चाहिए, ठीक है, कुछ ऐसी कला उसको सिखानी चाहिए जिससे वो क्या सके, अपने जीवन का अच्छे से यापन कर सके, ठीक है। आपके रास एल फिने महोदय लिखते हैं कि शिक्षा का उद्देश्य व्यक्तियों का इस प्रकार निर्माण करना है कि वह सामाजिक संस्थाओं का में अपना दायित्व निभा सके। मतलब कह रहे हैं कि व्यक्ति को शिक्षा इसलिए देनी चाहिए कि जो जिस समाज में वो रह रहा है तो वो अपने दायित्व को समझे और अपने दायित्व का निर्वाह कर सके। इसी कारण से जो है क्या करनी चाहिए, व्यक्ति को शिक्षा दी जानी चाहिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे यथार्थवाद द्वारा प्रतिपादित शिक्षा का एक और महत्वपूर्ण उद्देश्य है। क्या बताया गया है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण के लिए क्या मेरे प्यारे दोस्त तर्क परख विवेक आवश्यक है। क्या मेरे प्यारे दोस्त तर्क परख विवेक आवश्यक है। वास्तविक ज्ञान है, ज्ञान वास्तविक ज्ञान वही है जो विवेक से मुक्त है। क्या हो मेरे प्यारे दोस्त, वास्तविक ज्ञान वही है जो क्या हो, विवेक से मुक्त हो, ठीक है। बात करते हैं सोवियत रूस, एक मिनट, यहाँ पे लिखा गया है सोवियत रूस की शिक्षा पद्धति में यथार्थवादी दर्शन अभिव्यक्त होता है। अगर आप रूसी शिक्षा देखेंगे तो वहाँ पे जो है आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। रूसी विद्यालयों में शिक्षा के निम्नलिखित उद्देश्य पाए जाते हैं। क्या-क्या उद्देश्य पाए जाते हैं, कुछ यहाँ पे बताए गए हैं आपके। पहला उद्देश्य बताया गया है कि अव्यक्ति, क्या मेरे प्यारे दोस्त, अव्यक्त प्राकृतिक वातावरण के प्रति संवेदनशीलता का विकास करना। दूसरा बताया गया है राष्ट्रभक्ति के लिए कम्युनिस्ट नैतिक नैतिकता का विकास करना। तीसरा ये बताया गया है शारीरिक विकास के लिए शिक्षा प्रदान कराना। चौथा बताया गया है मानसिक प्रशिक्षण देना। और पांचवा आपका ये बताया गया है छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण के विकास के लिए क्या मेरे प्यारे दोस्त पॉलिटेक्निक शिक्षा प्रदान कराना। ठीक है, क्या पॉलिटेक्निक शिक्षा प्रदान कराना। ये वहाँ पे पांच उद्देश्य आपके मिल जाते हैं रूस में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगली हेडिंग आपकी होगी मेरे प्यारे दोस्त छात्र संकल्पना। क्या होगी मेरे प्यारे दोस्त? छात्र संकल्पना। यहाँ पे छात्र के बारे में क्या बताया गया है, तो यथार्थवादियों के अनुसार मानव शिशु में एक बौद्धिक शक्ति होती है। जो मानव का शिशु होता है, जो मानव मानव का बच्चा होता है, उसके अंदर कुछ बौद्धिक शक्ति पाई जाती है जो अन्य प्राणियों में नहीं पाई जाती है, मतलब जैसे जानवरों में नहीं पाई जाती एक प्रकार से कह सकते हैं। परंतु यह बौद्धिक शक्ति शरीर के किस विशेष अंग कि, किस विशेष अंग में अथवा आरोपी आत्मा में नहीं होती है। ठीक है, मतलब कह रहे हैं किसी विशेष अंग में नहीं पाई जाती है या आरोपित हो आरोपित नहीं होती है। ठीक है, बात करें व्हाइट हेड महोदय लिखते हैं बालक के बारे में कि विद्यालय में बालक सक्रिय मस्तिष्क वाला प्राणी होता है। बौद्धिक क्रिया उसके समस्त शरीर शरीर में तथा शरीर की प्रत्येक संवेदना में व्याप्त होती है। अधिगम प्रक्रिया में यह बौद्धिक क्रिया अधिक सक्रिय रूप से आंख, कान, वाणी तथा हाथ में केंद्रित हो जाती है। ठीक है, बात करें आपके वार्टेंड रसेल महोदय देखते हैं, आपके वार्टेल वार्टेंड रसल महोदय के अनुसार देखें तो उन्होंने बताया है शिक्षित व्यक्ति के चार प्रमुख लक्षण हैं। ठीक है, क्या होते हैं? चार प्रमुख लक्षण हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो शिक्षा द्वारा छात्रों के छात्रों में निम्नांकित गुणों को विकसित होना चाहिए। ठीक है, मतलब जो शिक्षा अगर किसी बालक को दे रहे हैं तो उसके अंदर जो है कुछ गुण बताए गए हैं, वो गुण विकसित होने चाहिए। पहला गुण बताया गया है शक्ति। ठीक है, अर्थात प्रत्येक शिक्षित व्यक्ति को शारीरिक दृष्टि से शक्तिशाली तथा स्वस्थ होना चाहिए ताकि सुखों का उपभोग किया जा सके। ठीक है, तथा दुखों से दुखों को दूर किया जा सके। द्वितीय गुण ये बताया गया है कि साहस उसके अंदर होना चाहिए, अर्थात शिक्षित व्यक्ति का व्यक्तित्व सुगठित एवं संतुलित होना चाहिए। ठीक है, तीसरा गुण ये बताया गया है संवेदनशीलता पाया जाना चाहिए, जिसका आशय है सद्गुण के प्रति सराहना। ठीक है, सद्गुण के प्रति सहारा सराहना का भाव और दुर्गुण के प्रति ग्रहण ग्रहण की अनुभूति होनी चाहिए। मतलब कह रहे हैं कि अगर कोई सद्गुण मतलब सही काम कर रहा है तो उसके प्रति उसको सराहनीय बताया जाना चाहिए, उसको जो है शाबाशी देनी चाहिए। अगर कोई दुर्गुण कर रहा है तो उसको धिक्कारा जाना चाहिए। दोनों गुण पाए जाने चाहिए। ठीक है, उसके बाद सत्कर्म को देखकर मन में प्रसन्नता होनी चाहिए और कुकर्म को देखकर मन में ग्लानि उत्पन्न होनी चाहिए। ठीक है, ये शिक्षित व्यक्ति का क्या होते हैं तीसरे गुण। चौथा गुण जो यहाँ पे बताया गया है, बताया गया है बुद्धि। ठीक है, जिसका आशय है स्वयं ज्ञान तथा ज्ञान प्राप्ति के लिए ग्रहणशीलता की वृत्ति, ठीक है। दूसरे शब्दों में कहें तो शिक्षित व्यक्ति ज्ञान से युक्त होना चाहिए तथा नवीन ज्ञान ग्रहण करने के लिए उसमें तात्पर्य होना चाहिए, ठीक है। यथा अतः यथार्थवाद के अनुसार शिक्षक शिक्षा बालक को इस प्रकार अवसर प्राप्त कराए जिससे कि छात्र मनोवैज्ञानिक सुरक्षा एवं अंततः आत्म प्रतीत कर सके, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं आपकी शिक्षक संकल्पना, मतलब टीचर के बारे में इसमें क्या बताया गया है। तो यथार्थवादी अध्यापक क्या होते हैं मेरे प्यारे दोस्त, व्यक्तिनिष्ठता से ऊपर उठकर वस्तुनिष्ठता मनः स्थिति बनाए रखता है, ठीक है। वह छात्र का मार्गदर्शन और आध्यात्मिक जीवन का प्रतिभागी नहीं बल्कि वह तो एक वह तो एक वैज्ञानिक है जिसका विज्ञान में अटूट विश्वास है, ठीक है। उसका स्वयं एक दृष्टिकोण वैज्ञानिक है तथा छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण को विकास करने का प्रयत्न करता है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे यथार्थवादी शिक्षक शोध एवं अन्वेषण में विश्वास रखता है, ठीक है। अन्वेषण के परिणामों का उपयोग वह अपने अध्यापन में करता है, ठीक है। अन्वेषण का मतलब जो है यहाँ पे नई नई चीज़ों की खोज करना या फिर आप कह सकते हैं कि नई नई टेक्निक अपनाना, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे आपका लिखा है कि यथार्थवादी शिक्षक का विश्वास है विश्वास है कि वह सर्वज्ञ नहीं हो सकता है, मतलब वो मानता है कि उसके अंदर सब सारे ज्ञान नहीं हो सकते हैं और सभी प्रकार के ज्ञान को प्राप्त करने में उसे वृथा क्या मैं प्यारे दोस्त वृथा प्रयास नहीं करना चाहिए, मतलब सभी प्रकार के ज्ञान उसको नहीं प्राप्त हो सकते हैं, उसके लिए वो व्यर्थ प्रयास ना करे, ठीक है। वह केवल किसी एक विशेष क्षेत्र में प्रवेश करके गहराई तक अध्ययन कर सकता है, मतलब कोई एक क्षेत्र चुन ले और उसमें जो है वो गहराई के साथ उसमें अध्ययन करे और उसके बारे में जानकारी प्राप्त करे। यथार्थवादी शिक्षक मनोविज्ञान में भी अवस्था रख, आस्था रखता है, किसमें प्यारे दोस्त, मनोविज्ञान में भी आस्था रखता है, परंतु केवल व्यवहारवादी एवं प्रायोगिक मनोविज्ञान में, ठीक है। मतलब जो व्यवहार में लाया जा सकता है, जो प्रायोगिक है उन्हीं के ऊपर वो विश्वास करता है, काल्पनिक या फिर जो विचारक हैं उनके ऊपर वो बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखता है। मनोवैज्ञानिक अध्ययन एवं अन्वेषण द्वारा वह अपनी शिक्षण विधि में संशोधन व परिवर्तन लाने का प्रयत्न करता है। मतलब कह रहे हैं कि मनो जो आपका मनोविज्ञान होता है उसके द्वारा क्या करता है, वो अपनी जो पढ़ाने की टेक्निक है उसमें जो है परिवर्तन लाता रहता है, ठीक है, छात्रों के अनुसार। बात करें छात्रों छात्रों द्वारा अपने वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करवाने के लिए यथार्थवादी शिक्षक अभ्यास अभ्यास अभ्यानुकूल सिद्धांत का उपयोग करता है, ठीक है। छात्रों को इस प्रकार के वातावरण में रखा जाता है जिसमें उनकी क्रिया व प्रतिक्रियाएँ अभ्यानुकूल एवं नियंत्रित हो जाती हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं शिक्षक को क्या मैं प्यारे दोस्त, शिक्षक को उस ज्ञान का ज्ञान के प्रयोग, एक मिनट कलर चेंज करने, यहाँ पे लिखा गया है, शिक्षक छात्रों को उस ज्ञान के प्रयोग का पूर्वाभ्यास देना चाहता है जो उसे श्रमिक उत्पाद श्रमिक उत्पादक अथवा कामगार के रूप में उपयोग में लेना पड़े पड़ेगा। ठीक है, बात करते हैं यथार्थवादी शिक्षक वैसे तो प्राकृतिक एवं भौतिक वातावरण को महत्वपूर्ण मानता है, परंतु सामाजिक वातावरण को भी स्वीकार करता है। ठीक है, तथा उसे भी अब अभ्यास अभ्यानुकूलित बनाने का प्रयत्न करता है। बात करें यथार्थवादी के अनुसार शिक्षक छात्र संबंध सर्वथा व्यक्ति निरपेक्ष होते हैं। कैसे होते हैं? व्यक्ति निरपेक्ष होते हैं। व्यक्तिगत लगाव एवं आसक्ति जैसा कोई आ, कोई भाव शिक्षक शिष्य संबंध में नहीं पाया जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं यथार्थवादी पाठ्यक्रम के बारे में। क्या यथार्थवाद में जो है पाठ्यक्रम के बारे में क्या चर्चा की गई है इसके बारे में देखते हैं। तो यथार्थवाद में ज्ञान को अत्यंत महत्व प्रदान किया जाता है तथा उसे शैक्षिक प्रक्रिया का अत्यंत महत्वपूर्ण घटक माना जाता है। यथार्थवाद इस प्रचलित धारणा को पुष्ट करता है कि शिक्षा का अर्थ शिक्षार्थी द्वारा ज्ञान प्राप्ति है। ठीक है, बात करें यथार्थवाद, यथार्थवाद एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ज्ञान को संचित राशि संचित राशि को हस्तांतरित करने में विश्वास करता है। मतलब कह रहे हैं कि मान लीजिए एक पीढ़ी में जो ज्ञान संचित किया गया है, जो ज्ञान इकट्ठा किया गया है, वो दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित मतलब दूसरे पीढ़ी को दे दिया जाए। यथार्थवादियों के अनुसार पाठ्यक्रम में जातीय ज्ञान या नित्यशः, ठीक है, उसके बाद संवर्धित ज्ञान को प्रधानता मिलती है। ठीक है, बात करते हैं यहाँ पे बताया गया है कि पाठ्यक्रम के संबंध में विभिन्न यथार्थवादियों द्वारा दिए गए कुछ प्रमुख सिद्धांत निम्नलिखित हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ बताए गए हैं। पहला सिद्धांत ये बताया गया है कि छात्रों को अपनी योग्यता के अनुसार विषयों के निर्वाचन का अवसर मिलना चाहिए। ठीक है, तथा अध्यापकों का मार्गदर्शन भी मिलना चाहिए। दूसरा ये बताया गया है छात्रों को उसकी क्षमता के अनुसार ज्ञान दिया जाना चाहिए। तीसरा ये बताया गया है कि विषयों के बीच पारस्परिक अंतः संबंध होना चाहिए, मतलब एक सब्जेक्ट दूसरे संबंध सब्जेक्ट से संबंधित होने चाहिए, असंबद्ध विषय पढ़ने से कोई लाभ नहीं है। ठीक है, चौथा नंबर ये बताया गया है कि पाठ्यक्रम निर्माण में सामाजिक आवश्यकताओं की उपेक्षा नहीं की जा सकती है। मतलब कह रहे हैं कि पाठ्यक्रम निर्माण में आप जो समाज के लिए आपको आवश्यक चीज़ें दिखाई पड़ती हैं उसको आप उसकी आप उपेक्षा नहीं कर सकते, उनको भी आपको सम्मिलित करना होगा। ठीक है, लिखा है अतः समाज के अनुरूप पाठ्यक्रम में परिवर्तन होना चाहिए, मतलब जैसा समाज हो उसी प्रकार से पाठ्यक्रम में परिवर्तन भी आपको कर देना चाहिए। ठीक है, आगे बात करते हैं। ठीक है, आगे लिखा गया है कि अतः यथार्थवाद के अनुसार, क्या मैं प्यारे दोस्त, यथार्थवाद के अनुसार आधुनिक भाषाएँ वैज्ञानिक तथा तकनीकी विषय आज के युग के लिए अत्यधिक उपयोगी हैं, अतः पाठ्यक्रम में उन्हें प्राधान्य मिलना चाहिए। ठीक है, उसके बाद लिखाया गया है कि यथार्थवाद और शिक्षण विधि, मतलब जो आपका टीचिंग मेथड होगा, ठीक है, वो कैसा होगा यथार्थवाद के अनुसार, तो वो देखें तो यहाँ पे लिखा गया है यथार्थवाद अधिगम की उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत एस आर एस आर सिद्धांत के आ, में विश्वास रखता है, ठीक है। बात करें मेरे प्यारे दोस्त, आगे लिखते हैं मेरे प्यारे दोस्त कि उक्त सिद्धांत के अनुसार शिक्षार्थी के सामने अधिगम प्रक्रिया के का सूक्ष्मतम बिंदु उद्दीपन के रूप में प्रस्तुत किया जाए, ठीक है। छात्र की अनुक्रिया उत्तर के रूप में होगी, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं यदि उत्तर सही है तो उसके ज्ञान से उसके अधिगम की दृढ़ीकरण, ठीक है, क्या दृढ़ीकरण होगा, ठीक है। और आगे लिखते हैं कि और यदि उत्तर अशुद्ध हो तो उसे पूर्व उद्दीपन अनुक्रिया द्वारा सिद्धांत पर क्या करना चाहिए, अभिक्रमित अध्ययन, ठीक है, तथा अध्ययन अध्यापन यंत्रों का आविष्कार हुआ, ठीक है। मतलब यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर उत्तर सही हो तो आप उसको जो है सही ठहरा देंगे और नहीं अगर गलत है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको फिर से वो सारी चीज़ें आपको वही प्रक्रिया फिर से करनी होगी। आज शिक्षा के क्षेत्र में इन दोनों विधियों का बड़ा महत्व है। दार्शनिक दृष्टि से ये विधियाँ यथार्थवादी विचार प्रतिबिंबित करती हैं, ठीक है। बात करें शिक्षण विधि के सूत्र, यहाँ पे जो शिक्षण विधि के सूत्र बताए गए हैं, ठीक है, फार्मूला बताया गया है टीचिंग मेथड का, ये बताया गया है कि यथार्थवादी दार्शनिकों ने दार्शनिकों में रॉकेट, ठीक है, बेकन, उसके बाद कमेनियस का नाम विशेष रूप से लिया जाता है, ठीक है। ये आपके यथार्थवाद में तीन वैज्ञानिक जो है विशेष रूप से आते हैं। इन दार्शनिकों के ने कुछ अध्यापन सूत्रों का उल्लेख किया है, ठीक है, जो इस प्रकार से यहाँ पे दिए गए हैं, यहाँ पे बताए गए हैं। क्या बताए गए हैं मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। पहला सूत्र आपका बताया गया है प्रकृति के नियमों का का पता लगाकर उसके अनुसार शिक्षण विधि निर्मित की जानी चाहिए, ठीक है। बताते हैं कि जो प्राकृतिक नियम है उसके बारे में आप प्रकृति नियम के बारे में आपको पता लगाना हो और उसके अनुसार आपको जो है शिक्षण विधि निर्मित करनी होगी। दूसरा ये बताया गया है कि पढ़ने में एक समय में एक ही बात बताई जाए, मतलब कह रहे हैं कि एक समय में एक ही बात बताई जाए, ना कि कई सारी बता बातें बता दो बच्चा कंफ्यूज हो जाए, ठीक है। दूसरा तीसरा यहाँ पे बताते हैं कि शिक्षण सामग्री की पुनः पुनः आवृत्ति करना आवश्यक है, मतलब कह रहे हैं कि बार बार उन चीज़ों को आपको शिक्षण जो सामग्री है उनको जो है उपयोग करते रहना है। चौथा ये बताया गया है कि चर, चर्चा तथा प्रश्न आदि के द्वारा विषय वस्तु को स्पष्ट करना चाहिए, मतलब बालकों के बीच में चर्चा करवानी चाहिए या प्रश्न पूछकर जो है आपको उस विषय वस्तु को ये आपको क्या करना चाहिए, स्पष्ट करना चाहिए कि इसको ये चीज़ें आई या नहीं आई, ठीक है। उसके बाद आगे पांचवा नंबर बताया गया है शब्द ज्ञान से पूर्व, क्या मैं कह दूँ, शब्द ज्ञान से पूर्व वस्तु ज्ञान आवश्यक है। आपको किसी को शाब्दिक ज्ञान दें उससे पहले आपको जो है क्या करना चाहिए, थ्योरी लिखवाने से पहले आपको प्रैक्टिकल करवा देना चाहिए। छठवां नंबर ये बताया गया है कि नियंत्रण तथा दमन के स्थान पर व्यक्तिगत, क्या मैं कह दूँ, नियंत्रण और दमन के स्थान पर व्यक्तिगत अनुभवों की स्वतंत्रता देना उचित है, ठीक है। चलिए आगे आपके रॉकेट तथा कमेनियस द्वारा प्रतिपादित शिक्षण सूत्र आज हमारी शिक्षण प्रणाली के, के इस प्रकार अभिन्न अंग बन गए हैं कि उनको आ, हमको उनमें कोई नवीनता दिखाई नहीं देती है, ठीक है। बात करते हैं यथार्थवाद और अनुशासन के बारे में। यथार्थवाद में अनुशासन के बारे में क्या बताया गया, तो यहाँ पे बताया गया है यथार्थवाद मृदु शिक्षा में विश्वास करता है, नहीं करता है, ठीक है। शिक्षा श्रमजन्य कार्य है, ठीक है, तथा उसे गंभीरता के साथ करना, करने की आवश्यकता है। यथार्थवादियों के अनुसार शिक्षा प्राप्त करने के लिए छात्र को अनुशासित होकर परिश्रम करना ही पड़ता है, ठीक है, तथा जहाँ अवश्य, यहाँ जहाँ आवश्यक हो वहाँ अध्यापक को अनिवार्यतया का भी उपयोग करना पड़ता है, ठीक है। आगे लिखते हैं आपके कौन, व्हाइट हेड, कौन मेरे प्यारे दोस्त, व्हाइट हेड। स्वतंत्रता के अनुशासन में कोई, स्वतंत्रता एवं अनुशासन में कोई भेद नहीं करते हैं, ठीक है। उनके अनुसार चयन की स्वतंत्रता के अनुशासन का उद्भव होना चाहिए, ठीक है, तथा अनुशासन द्वारा स्वतंत्रता समृद्ध बननी चाहिए। यहाँ पे बताते हैं सोवियत रूस के में छात्र अनुशासन संबंधित बीस नियमों, बीस नियमों की एक सूची बनाई हुई है, ठीक है। प्रत्येक छात्र को इन्हीं सुखाग्र, ठीक है, क्या मुखाग्र करना पड़ता है, मतलब इन्हें क्या करना पड़ता है, आपको याद करना पड़ता है, बताना पड़ता है, इनकी पूरी तरह परिपालन करना पड़ता है। पालन करने की स्थिति में इन्हें विद्यालय से निकाला जा सकता है, मतलब कह रहे हैं अगर वो पालन नहीं कर रहे हैं इन चीज़ों की तो उन्हें क्या किया जाता है मेरे प्यारे दोस्त, स्कूल से निकाल दिया जाता है, ठीक है। इसमें कुछ नमूने निम्न हैं, मतलब कुछ यहाँ पे चार पाँच बताए गए हैं। पहला बताया गया है परिश्रम आपको करना होगा, नियमित रूप से उपस्थित रहना होगा, कक्षा में विलंब नहीं आना होगा, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें देखी गई तो आपको क्लास से निकाल दिया जाएगा। दूसरा बताया गया विद्यालय के प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक और अध्यापकों के आदेशों के बिना प्रश्न किए मानना, मानना, मतलब कह रहे हैं कि क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे जो आपके प्रधानाध्यापक हैं या जो आपके अध्यापक हैं उनके आदेश, आदेश को बिना प्रश्न के आपको मानना होगा, ठीक है। आगे यहाँ पे कहते हैं विद्यालय में शिक्षण सामग्री लेकर आना, ठीक है, आपको शिक्षण सामग्री खुद लेकर के जाना होगा। अध्यापक से आने पूर्व सामग्री तैयार रखना, मतलब कह रहे हैं कि अध्यापक आए उससे पहले आप अपनी सारी सब कुछ तैयारी बना के रखें। चौथा यह बताया गया है कि कक्षा में स्वच्छ एवं ठीक प्रकार वस्त्र पहनकर आना, आपको वहाँ पे साफ सुथरे और अच्छे वस्त्र पहन के जाने होंगे। पांचवा बताया गया है माता पिता की आज्ञा मानना तथा छोटे भाई बहनों की देखभाल करना, ये यहाँ पे आपके नियम हो जाते हैं। अतः यथार्थवादी वर्तमान अनुशासन का समर्थन करता है, ठीक है। तो आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर हुई तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दो, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उनसे लगातार लाभान्वित होते रहें। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।